तो कल 23 फर्वरी है और कल है न्यू मून और आज मैं आपके लिए लाई हूँ अबंडन्स चेक कैसे भरते हैं अबंडन्स चेक एक खास तरह का चेक होता है दो तो जिसको हम न्यू मून के दिन भरते हैं वो आप पैसा मैनिफेस्ट करने के लिए या रिलेशनचिफ मैनिफेस्ट करने के लिए भर सकते हैं आप चाहे तो नॉर्मल चेक कर यूज कर सकते हैं वरना मैंने अपनी साइट पर फ्री अबंडन्स चेक दिया है और इट इस वेरी वेरी एफेक्टिव क्योंकि मैंने पहले के वीडियो में बताया है कि न्यू मून पर एनर्जी बहुत हाई होती है प्रकृति में तो आप इस एनर्जी को राइड करो और अपनी जो डिजायर्स है उन्हें बस अपने पास बुलालू शालू खान की तरहाँ खोल के यह बहुत ही इफेक्टिव है दोस्तों और मैं अबंडन्स शेक का यूज पिछने दो तीन सालों से कर रहे हूं और आज मैं अपनी इस रहसे को सीक्रेट को आपके साथ शेयर करें ताकि आप अपनी लाइफ में वो मैनिफेस्ट कर सको जो आप चाहते हो और आप बनो सूपर डूपर मैनिफेस्टर तो कैसे इसे करना है आएगे देखते हैं यह आपका अबंडन्स चेक है यहां पर मैंने एक नॉर्मल चेक लिया है आप लोगों को बताने के लिए तो सबसे पहले आपको क्या करना है आपको निखना है अपना नाम पेई में और बेर को आपको कैंसिल कर देना है ठीक है नीचे आप वो अमाउंट लिखेंगे जिसक यहां भी 10 लैक्स और मोर और डेट में आप चाहे तो एक स्पेसिफिक डेट डाल सकते हैं यहां पर मैंने नाव लिखा है यह जो है प्रोस्पेरिटी का सिंबल है यह मनी नंबर्स हैं जो यूज के जाते हैं 808-741-518-9912 ठीक है यहां पर यह मीडास का सिंबल है और यह सि सिंबल है अबंडन्स का यहां पर मैंने देखे मिराकल मनी नंबर्स लिखे हैं 520-528 श्रीम और ओम का साइन बनाया है यहां पर 318-612-518-714 लिखा है यहां नीचे लिखा है कि पैसा हमें किस रास्ते से चाहिए ग्रेस से जौए से लव से वेल्थ से हैपिनेस से ग्राट से यहां भी देखे मनी मिराकल नंबर है 714-273-2183 और यहां पर हमने लिखा है और तीन बार नीचे थैंक यू थैंक यू थैंक यू थैंक यू लिखा है यसी आपको हरे कलर की sketch pen से या pen से भरना है क्योंकि ग्रीन कलर जो होता है वो मनी का प्रतिक होता है अगर आपके पास एक ग्रीन कलर की candle है crystals है तो आप उन्हें भी पास में लगकर use कर सकते हैं और इस चेक को आपको new moon पर भरना है क्योंकि new moon पर energy बहुत ही हाई होती है आप चाहे तो इस चेक को relationship attract करने के लिए शादी को attract करने के लिए partner को attract करने के लिए भी भर सकते हैं यहां पर आप लिखे कि I'm happily married with my husband ठीक है और आप एक date डाल दोगे specific जो आपको डालना है तो आप इस चेक को ध्यान से देख लीजिए और यह symbols आप बनाना सीख लें आप नेट से भी इन symbols को draw करना सीख सकते हैं ठीक है और इन्हें बना करके आपको इन्हें फोल्ड करके blessing देकर आपको इन्हें अ को burn कर दें और हर new moon पर आप एक नया चेक बना सकती हैं आप चाहे तो एक से ज़्यादा जीक भी बना सकते हैं जब मेरी शादी नहीं हुए थी तो मैं एक चैक अपनी शादी के लिए बनाती थी और एक चैक अपनी money के लिए financial status के बनाती थी तो यह आपके उपर ने भर आप इसे देख लें बिल्कुल ऐसे ही बनाएं आज के वीडियो में इतना ही नमस्ति